आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं CUET के बारे में। जैसे कि आपको पता ही है कि CUET में आपको नॉर्मलाइज स्कोर के अकॉर्डिंग आपका एडमिशन होगा, ना ही कि परसेंटाइल। तो नॉर्मलाइज स्कोर की बात करें तो उसमें काफ़ी बच्चों का लो मार्क्स भी गया है, तो उनके उनका ये कहना है कि क्या उनका एडमिशन कहीं हो पाएगा? तो जी ऑब्वियसली हो सकता है, बट आपको उसके लिए थोड़ा चॉइस सही से करना होगा अपनी यूनिवर्सिटी का। तो अगर मैं बोलूँ फर्स्ट थिंग फर्स्ट कि अगर आप किसी यूनिवर्सिटी का चॉइस करें तो वो आपका DU होना चाहिए, क्योंकि DU में बहुत ज़्यादा सीट्स अवेलेबल हैं, ठीक है। आ, क्योंकि सिक्सटी के प्लस सीट्स अवेलेबल हैं DU में, या सिक्सटी के के अराउंड है। अगर दूसरी बात करें DU में इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि DU का एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जिसमें बहुत से बच्चों रिजेक्ट हो सकते हैं। DU का आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पहले चेक कर लें, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ज़रूर देख लें, वरना आप फॉर्म मत भरें अगर आप उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर नहीं आते हैं तो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो इस चीज़ में रिजेक्ट होंगे DU के काउंसलिंग टाइम पे, एडमिशन टाइम पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की वजह से, इसलिए वेटिंग लिस्ट क्लियर होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो सेकंड, अगर आप जामिया के लिए प्रेफर कर रहे हैं तो मत कीजिए। अगर आपके लो मार्क्स आते हैं और आप जामिया के लिए प्रेफर कर रहे हैं तो मत कीजिए, क्योंकि जामिया नेशनल वाइज अगर रैंकिंग की बात करें तो वो थर्ड नंबर पे है और वहाँ पर कट ऑफ काफ़ी जाने वाला है। लाइक लिटरली एट्टी प्लस जो बच्चों का स्कोर है ना, वही जामिया में इस टाइम एडमिशन ले पाएंगे, जिस तरह का कट ऑफ हमें देखने को मिल रहा है। और BHU का तो आपको पता है, BHU का जो न्यूज़ आ रहा है उसके अकॉर्डिंग एक बच्चे पे 41, एक सीट्स पे 41 बच्चे हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि टॉप 10 नेशनल यूनिवर्सिटीज़ में आप बिल्कुल भी फॉर्म ना भरें एक्सेप्ट फॉर DU, क्योंकि DU में सीट्स ज़्यादा हैं, बाकी सब में सीट्स लिमिटेड हैं और कोर्सेज भी लिमिटेड हैं। तो इसीलिए मेरा कभी आपके लिए ओपिनियन नहीं होगा कि आप वहाँ फॉर्म भरें। अगर आपका 80 प्लस है तो आप टॉप 10 यूनिवर्सिटीज़ में ज़रूर फॉर्म फिल करें, लेकिन अगर आपका 80 प्लस नहीं है तो आप बिल्कुल ना भरें फॉर्म। आप ऐसी जगह फॉर्म भरें जहाँ पर आपको सीट्स मिल पाए, क्योंकि ऑलरेडी आपका ईयर काफ़ी पीछे चल रहा है और अभी <coughs> एक ईयर ख़राब करने का कोई फ़ायदा है नहीं आपका। या आप सोच रहे हो कि आप नेक्स्ट ईयर फिर ट्राई करेंगे एंड ऑल that, तो वो वाली चीज़ ना करें। तो अब देखिए, आपका ये भी होता है कि यूनिवर्सिटी का रैंकिंग भी मायने रखता है, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन टॉप 10 को छोड़ के उसके बाद जो भी यूनिवर्सिटी हैं या स्टेट लेवल पे यूनिवर्सिटीज़ हैं, आप उनको चेक कर सकते हैं जो भी CUET से जुड़ी हुई हैं। आप C U E T dot Samarth dot A C dot in पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि कितनी यूनिवर्सिटीज़ इंटरलिंक्ड हैं। ऑलमोस्ट 40 के अराउंड, 40 या 45 के अराउंड यूनिवर्सिटीज़ हैं जो CUET से लिंक्ड है, I think central हैं या फिर स्टेट है, मुझे पता नहीं है, बट स्टिल हैं। तो आप वहाँ पे उनकी वो सारी लिस्ट देख सकते हैं, प्लस उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी देख सकते हैं आप, उनके कोर्सेज कौन कौन से उन्होंने CUET को दिए हैं वो भी देख सकते हो आप। तो वो आप जाइए, लेकिन पहले यूनिवर्सिटी के सर्च कीजिए कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं। उस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाइए, उनकी वेबसाइट चेक कीजिए कि वहाँ पे सीट्स हैं नहीं हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सब कुछ देखिए। और उसके बाद रैंकिंग भी चेक कीजिए उस, उस यूनिवर्सिटी के रिव्यू, रैंकिंग, राइट, आप चेक कर सकते हैं। मतलब आपको नेट पर बहुत सारे रिव्यूज़ मिलेंगे किसी यूनिवर्सिटी के लिए, आप उसकी ऑफिशियल रैंकिंग चेक कर सकते हैं जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी की और स्टेट यूनिवर्सिटीज़ की होती है। तो मेरा सुझाव आपके पास यही रहेगा, आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, कामली इस चीज़ को हैंडल करना है। लो मार्क्स का मतलब ये नहीं कि आपका एडमिशन कहीं नहीं हो पाएगा, बट टॉप टेन यूनिवर्सिटीज़ में नहीं हो पाएगा। अगर आप फॉर्म भरते भी हैं तो भी आ, आपका फॉर्म वेस्ट जाएगा। तो और हाँ, मैं ये भी कहना चाहूँगी कि at least four to five forms ही भरिएगा, उससे ज़्यादा फॉर्म भरने का आपको कोई फ़ायदा नहीं है। आ, मतलब बहुत ज़्यादा हो जाएगा, like it will be a waste of money कि आप इतना फॉर्म का पैसा दे रहे हो। But four to five forms में भरेंगे तो आपका एक ना एक उसमें आ ही जाएगा, ये that's a guarantee, because fourteen lakh students ने फॉर्म फिल किया था CUET का, अपियर हुए नाइन लैक्स, और उसमें से भी देखो एडमिशन कितने लेते हैं और कितने किसी यूनिवर्सिटी से रिजेक्ट होते हैं। So yeah, all the best, that's it for the video, thank you.